मेरे प्रीय स्टाफ और प्यारे बच्चों, सबको रीपल बिल्डे की बहुत बहुत सुपकामना है आज की दीन क्या हुआ है? क्यों मनाते हैं हम इसको? रीपल बिल्डे को कोई बताएगा? किसको इसको पता है क्यों मनाते हैं? इसे करो इसे कौन कुसको पता है कि इसको अज का दिन क्यों खास है क्या है आज आज हम स्कूल नहीं आए और ये मना रहे है जंडा बंदन हो रहा है क्यों हो रहा है पता है सबको क्या बोला आज की दिन हमारा समिधान लाग हुआ था सबको बता होना चाहिए समिधान मतलब हमारे देश की रूल पुस्तिका बोल सकते है उसको कि देश के से चलेगा क्या व क्या दिन रहेंगे अच्छे वेक्ती के लिए क्या नेम रहेंगे बुरह बेक्ती के लिए पताई गई है और आपके राइटस बताया गए उसमें आप लोग जो 9th के बच्चे हैं जो 10 गपकोड़ते हैं ड्यूटी ऑस राइटस समीधान के अंदर स्वेशन के अंदर पड़ते ना किसके कोर्स में किसके कोर्स में हैं हाथ खड़े करो है ना टैंथ में भी है नाइथ में भी है तो पढ़ लेते हो कि याद भी रखते हो अभी छोटे बच्चे इनको तो नहीं पता है लेकिन आप लोगों को पता है ना कि आपको डूटीस बताई गई है इसमें राइट्स बताए गए है देखो सविधान लागू हो गया 1950 में 26 जनौरी को लेकिन उसके बाद उस सविधान को कितने लोग मान रहे है हम 26 जनौरी हर बार मनाते है तो हम क्या यह सपत लेके जाते हैं कि हम सविधान के अनुशार सारा काम करेंगे आप में से कितने लोग आप में से कितने लोग रूस को फालू करते हैं फालू करता है कोई एक छोटा कोश्चन कौन-कौन गाड़ी चलाना जानता है कार या मोटर साइकल 9-10 के बच्चे हाथ कड़े करो देखो इतने सारे लोग 26 जन्वरी मना रहे हैं और हाथ कड़े रखो हाथ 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 आप चलाते हो ना जब गाड़ी क्या लिखा उसमे सविधान में कि 18 साल से कम अमर्वाले को गाड़ी चलाना मना है लेकिन आप उसमेदान का लंगन करके गाड़ी चलाते हो रोड पर भगाते हो आपको बैस लाइसन्स नहीं है तो समेदान का हर हर जगे हम लंगन करते हैं हम हमारे राइट्स का उप्योग भी नहीं कर पाते हैं और हमारे ड्यूटी से उनको हमको निभाना है आज के दिए प्रण लेना है धीरे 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 हर ड्यूटी सको निभाना है अगर कोई आपको बाइक लेके बाइक देता है कि जाओ रोड पे चले जाओ गाड़ी लेके तो नहीं जाना है बोलो कि मैं 18 का होगा जब 18 के हो जाऊंगा जब गाड़ी चलाऊंगा ऐसा नहीं कि 18 के हो जाऊँगे तो गाड़ी चलाना याद नी होगी फिर या सीख नहीं पाऊँगे ये रूल्स की खिलाप है पता आपको इसे बहुत सारे निये में जो उनको हम फालो नी करते हैं थो आप तो बच्चे हो बड़े भी फ्रालोन निकरते हैं। कभी कभी हम शार के अंदर जाते हैं। तो आपके पापा गायी चलाते हो। आप पीछे बटाड़ते हो। कभि कभी रेडबत्डी में फॉद्वापा गाणी निकाल ले जाते हैं। बोले कोई निये निकाल लो कब तक खड़े रहेंगे इसा होता कि नहीं होता है तो आपके पापा ने क्या करा मोटर विकल एक को तोड़ा छे मेनी की सजा हो सकती है और जुर्माना भी हो सकता है और इस भी एक्स्टेंड हो गया उदर से आने वाला आज भी टकरा गया तो तो आ से भूश सरे रूज है जो हम रोज तोड़ते हैं हमारे घरवाले हमारे बड़े भी तोड़ते हैं तो रोको टोको रोखना है इस नहीं यह गलत है आप लालवत्ति पे खड़े रहो हो हम 5 दीश तो मिए को फरक नी पड़ेगा लाइन से खड़े रहो कि लाइन लगी हुई है तो उस लाइन को तोड़ के हम आगे निकल जाते हैं कि फालो करते हैं कि रूल्स को अरे हम हर बार 26 जनुरे को सविधान दिवस मनाते हैं इतना बड़ा सविधान है उसमें सब लिखावा है लेकिन मोटी मोटी बाते हैं आप सिर्फ आपकी ड्यूटीस पढ़ लो और आपके राइट्स पढ़ लो आपके लिए इतना काफी है लेकिन हम कोश्चन एंसर के तरह पढ़ लेते हैं और बाद में भूल जाते हैं उनको उनको आत्म साथ करना पड़ेगा हमको हमारे अंदर उतारना पड़ेगा और उन रूल्स के हमको मानना है और हमारे पडोसी को हमारे घरवाले को भी मनवाना है क्योंकि सब अच्छा हो गया है सब बड़े हो गया है हम नोकरी कर रहे हैं उसके बाद भी कई रूल्स तोड़ रहे हैं तो गलत बात है हमारे आसपास वाले तोड़ रहे हम पड़े लिखे लोग हम कैसी समझाएंगे ना उनको अब बाइक चलाने के जित करते हो पापा से किसी गाड़ी को महमान आता तो उठा के ले जाते हो गलत है न वो चीज़े तो सविदान के बहुत सारे निये में जो हम तोड़ते हैं तो आज हम यहां से प्रण लेके जाएंगे कि हम सारे रूल्स को फालो करें और आज ही कल मे नाइंध क्लास और टेंध क्लास में देखूंगा कि ड्यूटी सो राइट्स की एक चार्ट बनी हो नीची सबके बास ज्यादा नहीं हो आपको याद होना ची पुछू हो मैं आकर ठीक है आप लोग छोटे बच्चे आप मैं क्या बोल रहा है आपको समझ में नहीं आ रहा देखो मैं आपके लिए भी बता रहा हूं अभी हमने क्या करा थोड़े दिन पिले राम भगवान की स्थापना की कहां अविध्या में मंदिर बना ना आपने सबने देखा ना आपके पापा मम्मी सब किर्टन वजन कर रहे थे जंडे लगा रहे थे और हमने घर पे अब पूरे समिधान को मानने वाले थे हमारे भगवान हर विएम को फालो किया उनने इसलिए उनको मर्यादा पुरस्तम बोलते हैं कि आप करते हो क्या चोटे बच्चे अपने मम्म्य पापा को पेर चूते हो उनके रोज कौन-कौन चूता है कि पक्का डेली चूते हो स्कूल आते टाइम साम को सोते टाइम सुबह उठते टाइम धरती माता को प्रणाम करते हो क्या आप इसतर से उठके कौन-कौन करता है जे उठोगे सबसे बेले किसको प्रणाम करना है धरती मा को प्रणाम करना है उठना है आख खोलना है और धरती मा को प्रणाम करना है उसके बाद माता पिता को करते हो ऐसा आज से आपको करना है बड़े छोटे सबको ये रूटिंग डालोगे न तो धीर दीर नियम जो नियम है हमारे फ्रविदान को उसको मालने की आदत भी आपको बनेगी मंदिर कौन-कौन जाता है रोज साम को गाउं में आरती होती है उस टाइम मोबाइल कौन-कौन चलाता है कि उदर आरती घंटी पर देए टन-टन जरू मोबाइल चल रहा है को खाना खा रहा है एचा कौन-कौन करता है आरती होती तो क्या होना चाहिए आपको मंदिर जाना चाहिए क्या आरती घंटी के आवाज सुना रही है वार रुख जाना चाहिए भगवान को परणाम करना चाहिए अपने महले के मंदिर में हम रोज जाते हैं क्या अभी तो सब जा रहे हैं हम जा रहा थे नाभी भी रोज मंदिर जा रहे थे खुव आरती करें effective दस-पन्रा दिन लेकिन कि हमारे मौल्ण में जो मंदिर है उसमें हम सुबह साम आरती में जाते हैं क्या उड़े स्कूल आ जाते हैं क्या पांच मिट लगते हैं दस मिट आरती में लेकिन हम आरे सामने मंदिर में आरती हो रहे हैं और हम उदर मुबाइल चलाते रहते हैं बड़े बच्चों से बोल रहा हूं है छोटे बच्चों को रोज जाना चाहिए बहुत अच्छी परसाइब मिलती हैं आपे लड़ों मिलते हैं स्क्राइब, आपके मुल की मंदिर हुगा न? किसके में मुल में मंदिर है? गुड! तो आज से क्या करोगे रोज सामको एरती में जाना है सबको है ना? और अगर पापा, मम्मी फ्री हो तो उनको भी ले जाना है यह चै भाई फ्री हो तो बड़े बच्चे आपको भी जाना है मालम पड़े मंदिर में गंटी बजाने वाले बच्चे अभी तो बहुत भीड़ थी थी ना बेड़े भी मंदिरों में लेकिन अब खाली गंटी बजाने वाले बज गये हैं तो आप लोगो जाना है आधर डालना रोज मंदिर जाने की दालोगे पक्का आज प्रण करो क्योंकि आज सविधान दिवस है प्रण करो 26 जनुरिया सविधान लागवा हमरा हाथ ठड़े करो सब वेरी गूड ठीके अब ज़्यादा समय नहीं रहेंगे बहुत सारी बातें बता नहीं क्लास में बता देंगा आपको एक लेना था अब मैंने क्लास लेली ठीके आप सबको परबिटे की बहुत बहुत सुख करना क्योंकि देखो मेरा मकसद यह रहता है कि हम मनाते तो बहुत दिनों से आया है लेकिन उसमिधान की नियमों को पालन हम बड़े बच्चे भी नहीं कर पाते हैं उन छोटे बच्चों में आपसे आदत आएगी ना इसलिए मूल बात मैंने आपसे की और आज की दिन हमारा समिधान लागू हुआ समिधान केसा है उसमें क्या-क्या नियम लिखा हो आगे आप पढ़ोगे लेकिन जो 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 हमारे राइट से उडिवी तीस आप पढ़ लोगे तो उसमे हमारा काम हो जाएगा पुरा नहीं पढ़ नहीं कर उसमें तो कानून भी है उसमें धाराएं भी है बहुत सारी चीज़े है अच्छे बुरे वेक्ति के बारे में सब चीज़े हैं और आपको देखके सीखेंगे हो ठीके तो सबको रिपिल पुटे की बहुत बहुत सुब कामना है आगे के प्रोग्राम को एंजाइ करो थैंक्यू